Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ कपड़े से निकलने वाले फोम के बहुत सारे आइडिया और कुछ टिप्स। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और फैमिली के दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। मेरा पहला टिप्स यहाँ पर वाटर बोतल को लेकर है। तो देखिए इस तरह का बोतल सभी लोग यूज करते हैं, खास करके हम लोग इसे ऑफिस ले जाने में या तो बच्चे वगैरह को स्कूल ले जाने में हम इसका यूज करते हैं। लेकिन देखिए अभी सर्दी का मौसम है तो हम इसमें गर्म पानी अगर रखते हैं या तो बच्चे को देते हैं तो ये गर्म नहीं रहता और सभी के पास थर्मस स्टील का बोतल होता नहीं है, तो आप इसमें भी गर्म पानी रख सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक पुराना सॉक्स। तो आप चाहें तो नया भी ले सकते हैं या तो पुराना ले सकते हैं, आपको जो इच्छा हो वो आप ले लीजिए। इसके बाद हमें क्या करना है, सॉक्स को इसके अंदर हम डाल देते हैं। तो इस तरह से देखिए हम डाल दिए और कितने आसानी से आ भी गया। और इस तरह से डालने से क्या होंगे, ये देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो आप इस तरह से पहले इसको डाल दीजिए। उसके बाद आप इसमें गर्म पानी रखिए या तो बच्चे को दीजिए। तो तीन से चार घंटे क्या है इसमें पानी आराम से गर्म रह जाएंगे, क्योंकि देखिए सॉक्स जो होता है काफ़ी गर्म होता है। इसके वजह से क्या होता है, इसमें जब हम पानी रखेंगे तो पानी भी है जो बिल्कुल ये गर्म रहेगा और जल्दी ये ठंडा भी नहीं होगा। तो आप इस तरह से तीन चार घंटे के लिए इसमें पानी गर्म रख सकते हैं। तो ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा। मेरा अगला टिप्स यहाँ पर फोम को लेकर है। तो देखिए इस तरह का जो फोम होते हैं खास करके हम लोगों को शर्ट वगैरह में निकलता है या तो फिर साड़ी वगैरह लाते हैं उसमें निकलता है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं इसे बेकार समझकर फेंक देते हैं। तो इसका आज मैं बहुत सारे आइडिया आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं ली हूँ एक कंटेनर, तो आप बड़ा कंटेनर या छोटा कंटेनर ले सकते हैं। यहाँ पर मैं फोम को क्या की हूँ, फोल्ड करके इस तरह से हम इसके अंदर डाल देना है। तो इस तरह से आप बड़ा में या तो छोटा में आप इसको बना लीजिए। यहाँ पर देखिए हमारे पास बहुत सारे जो सुई होते हैं, कुछ मशीन के सुई भी होते हैं। तो इस तरह से हमारे सुई जो होते हैं हम लोग अगर कोई कंटेनर में रख देते हैं तो क्या होता है, हमें ढूंढने में काफ़ी दिक्कत होता है, क्योंकि हमें साइज़ के अनुसार सुई मिलता नहीं। तो आप इस तरह से क्या कीजिए, सुई को रख सकते हैं या तो आप पेपर पेन को भी रख सकते हैं। पेपर पेन का भी हम लोग बहुत यूज करते हैं। तो इस तरह से हमें क्या करना है, पेपर पेन को भी हम इस तरह से डालकर रख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं कुछ इस तरह से बनाकर रख ली हूँ। इसके बाद हमें क्या करना है, इसका जो ढक्कन है उसे हम लगाकर इसको रख देंगे। इस तरह से बनाने से क्या होंगे, हमें जो भी सुई चाहिए या तो मशीन का सुई या तो फिर कपड़े सिलने वाला सुई, वो हमें आसानी से मिल जाएगा। तो आप इस तरह से बनाकर ज़रूर रखिएगा। तो चलिए हम फिर देख लेते हैं अगले टिप्स। मेरा अगला टिप्स यहाँ पर है साड़ी को लेकर है। तो देखिए जब भी हम लोग साड़ी पहनते हैं तो अक्सर देखते हैं साड़ी क्या है, मुड़ जाता है, मुड़कर ऊपर आ जाता है बार बार। तो ये देखने में बिल्कुल ख़राब लगता है। जब साड़ी ऊपर आ जाता है तो पेटीकोट क्या है वो दिखते रहता है। तो आप जब भी साड़ी पहने तो इसके पहले ये वाला आइडिया आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, पहले पेटीकोट को इस तरह से फैला लेना है।
उसके ऊपर हमें क्या करना है, यहाँ पर मैं ली हूँ डबल साइडेड टेप। तो यहाँ पर आप डबल साइडेड टेप ली भी ले सकते हैं या तो आप सेफ्टी पिन भी ले सकते हैं, आपके पास जो है वो आप ले लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं देखिए डबल साइडेड टेप ली हूँ, थोड़ा सा इस तरह से हमें कट कर देना है। तो छोटा छोटा करके हमें क्या करना है, इस तरह से पेटीकोट के ऊपर हमें लगा देना है। थोड़ा दूर दूर पर आप लगा दीजिएगा, तीन चार जगह पर इस तरह से कर दीजिएगा। मैं यहाँ पर सिर्फ आप लोग को दिखाने के लिए यहाँ पर मैं दो जगह ही लगाई हूँ। उसके बाद हमें क्या करना है, साड़ी को इस तरह से जो नीचे वाला पार्ट होता है उसके हमें क्या करना है, पेटीकोट के ऊपर हमें इस तरह से चिपका देना है। इस तरह से जब आप चिपकाइएगा तो ये देखिए ये डबल साइडेड टेप की वजह से ये अच्छे से ये चिपक गया, आप लोग को दिख रहा है। ये देखिए कितने अच्छे से चिपक गया। आप यहाँ पर सेफ्टी पिन भी लगाइएगा तो भी ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और इस तरह से करके आप उसके बाद आप पहनिएगा तो आप देखिएगा जो साड़ी मुड़ता है वो बिल्कुल नहीं मुड़ेगा, क्योंकि ये पेटीकोट में ये चिपका हुआ है। मेरा अगला टिप्स यहाँ पर है नेकलेस को लेकर और कान के जो ईयर रिंग होते हैं उसको लेकर है। तो देखिए इस तरह से अगर हम कोई डब्बे वगैरह में रखते हैं तो ये क्या होता है, आपस में एक उलझ जाता है। और दूसरी बात क्या है, इसमें जो भी स्टोन वगैरह है वो क्या होता है, निकल जाता है। तो आप जब भी रखें तो इस तरह का डब्बे में ही रखें, लेकिन दूसरे तरीके से रखना है। तो यहाँ पर मैं देखिए एक ली हूँ फोम, तो आप यहाँ पर एक मोटा वाला फोम आता है, आप उसको भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा पतला वाला, तो यहाँ पर मैं डबल कर ली हूँ। डबल करके हमें क्या करना है, इस तरह से आप अपने अनुसार यहाँ पर काट लीजिएगा। इससे बड़ा भी काट सकते हैं, छोटा भी काट सकते हैं। तो यहाँ पर मैं देखिए मीडियम साइज़ को इस तरह से काट ली हूँ। इसके बाद हमारे जो भी ईयर रिंग है उसको हम क्या करेंगे, इसमें इस तरह से टक कर देंगे। तो यहाँ पर आप बड़ा भी ईयर रिंग ले सकते हैं, छोटा भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास है आप इस तरह से इसमें देखिए इस तरह से करके रख सकते हैं। इस तरह से रखने से क्या होंगे, एक साथ हम रखते हैं तो ये तो ढूंढना भी पड़ता है। अब जब हम इस तरह से रखेंगे तो ये देखिए बहुत आसानी से मिल जाएगा। जो भी इसमें देखिए स्टोन लगा हुआ वो क्या होते हैं, बिल्कुल नहीं निकलेंगे। तो आप इस तरह से बनाकर कोई डब्बे में इसको आप इस तरह से रखिए। इस तरह से रखने से हमारे रिंग है जो बिल्कुल ख़राब भी नहीं होंगे। तो आप इस तरह से ज़रूर रखिएगा। अब चलिए हम देख लेते हैं नेकलेस को कैसे रखना है। तो नेकलेस को रखने के लिए यहाँ पर देखिए मैं पहले से यहाँ पर दो फोम इस तरह से मोटा वाला जो उसको मैं कट करके रखी हूँ। अगर आपके पास मोटा वाला नहीं है तो आप क्या कीजिए, पतला वाला ही लीजिएगा, लेकिन थोड़ा सा जो हार्ड होता है वो वाला आप ले लीजिएगा। यहाँ पर आप कट करते समय एक बात का ध्यान दीजिएगा, पहले आप नेकलेस से नाप लीजिएगा, वो अनुसार से आप कट कर लीजिएगा। और दोनों साइड से हमें क्या करना है, इस तरह से सीजर की मदद से हल्का हल्का कट कर लिया। यहाँ पर देखिए मैं नेकलेस को एक साथ रखी हूँ तो ये क्या हुई, आपस में उलझ गए हैं। तो इस तरह से आप बिल्कुल मत रखिएगा, बस इस तरह से हमें क्या करना है, फोम में इसको हम अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए जहाँ पर मैं कट की हूँ वहाँ पर हमें क्या करना है, इस तरह से डोरी को फंसा देना है। तो इस तरह से जब फंसाने से आपको दिख रहा होगा, देखिए कितनी अच्छे से ये ये सेट हो गया। तो आप इस तरह से बनाकर आप कोई डब्बा आपके पास जो भी है आप उसमें इस तरह से रखिए। इस तरह से रखने से इसका स्टोन वगैरह है जो बिल्कुल नहीं गिरेगा। और ये देखिए कितने अच्छे भी लग रहे हैं देखने में।
तो इसी तरह से आप बनाकर ज़रूर रखिएगा। तो मैं देखिए इसी तरह से मैं बहुत सारे पहले से ही बनाकर रखी हूँ। तो यहाँ पर देखिए दिखा रहे हैं अलग अलग तरह के मैं इस तरह से बना कर रखी हूँ साइज़ के अनुसार। यहाँ पर देखिए मैं कान का ईयरिंग भी रखी हूँ। तो आप इस तरह से बना कर रखिए। आप चाहें तो इसी डब्बे में आप इस तरह से बनाकर तीन चार रख सकते हैं। इस तरह से भी रखने से तीन चार रखिएगा तो क्या होंगे, ये जिसका स्टोन है वो बिल्कुल नहीं निकलेगा। और जब भी हमें ज़रूरत होगा तो हम बहुत आसानी से इसे निकाल भी लेंगे और इस तरह से रख भी सकते हैं। तो इस तरह से आप ज़रूर रखिए तो इससे आपका नेकलेस भी है जो बिल्कुल ख़राब भी नहीं होगा, इसका जो है कलर वगैरह भी बिल्कुल नहीं जाएगा। तो ये वाला भी आइडिया आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोग को काफ़ी पसंद आएगा।
तो मेरा अगला टिप्स यहाँ पर है तकिए को कवर को लेकर है। तो यहाँ पर देखिए मैं एक तकिए का कवर ली हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर कुशन भी ले सकते हैं। तो हमारे पास जो भी फोम है उसको हम क्या करेंगे, अच्छी तरीके से पहले आप इसको फोल्ड कर दीजिए। उसके बाद हमें क्या करना है, तकिए के कवर के अंदर इस तरह से डाल देना। आप चाहें तो फोम को क्या कीजिए, छोटा छोटा कट कर लीजिए। उसके बाद आप इस तरह से डाल दिए। आप दोनों तरीके से इसमें डाल सकते हैं। तो कट कर डालिएगा तो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इस तरह से देखिए हमारे पास जो भी फोम था हम उसको हम क्या किए, इस तरह से तकिए के अंदर डाल दिए। इस तरह से क्या हुआ, हमारे तकिए जो बन के तैयार हो गया। आप इस तरह से बना लीजिए। इसको आप सोफे पर रख सकते हैं या तो बेड के ऊपर भी रख सकते हैं। आपको जहाँ इच्छा वहाँ आप इसको रखिए। तो इस तरह से देखिए हम बना लिए हैं और कितना अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और ये बिल्कुल रुई के जैसा ये बन के तैयार हो गया है। तो ये वाला भी आइडिया आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा अगला टिप्स यहाँ पर चूड़ी को लेकर है। तो देखिए जो हमारे पास फैंसी चूड़ी होते हैं या तो डेली यूज का चूड़ी होते हैं, हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास चूड़ी बॉक्स वगैरह नहीं होता तो हम इस तरह से कोई कंटेनर में रख देते हैं या तो फिर अलमीरा वगैरह पे ऐसा ही खोल के रख देते हैं। उससे क्या होता है, हमारे चूड़ी वगैरह जो फूट जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक फोम लिए हम उसको इस तरह से रोल कर लिए। तो आप इस तरह से थोड़ा सा मोटा या पतला इस तरह से आप बना लीजिएगा चूड़ी के साइज़ के अनुसार। और इस तरह से देखिए हम इसमें चूड़ी को डाल दिए। तो हम यहाँ पर देखिए थोड़ा सा सिर्फ चूड़ी डालें, इसमें बहुत सारे चूड़ी हैं जो आ जाएंगे। तो यहाँ पर मैं सिर्फ दिखाने के लिए थोड़ा सा डाली हूँ। इसके बाद हमारे पास जो इस तरह के बॉक्स वगैरह होते हैं उसमें हम क्या करेंगे, इस तरह से डाल देंगे। तो इसमें देखिए दो आराम से आ जाएंगे। तो इस तरह से इसमें बहुत सारे चूड़ी बनाकर रख सकते हैं, या तो आप चाहें तो इसको दूसरे तरीके से भी रख सकते हैं। तो आप इस तरह से पहले बना लीजिए। आपके पास अगर अलमीरा में जगह है तो अलमीरा में रखिए, नहीं जगह है तो आप ड्रेसिंग टेबल के ऊपर भी आप इस तरह से क्या कीजिए, इसको खड़ी करके रख दीजिए। आपके पास जहाँ भी जगह वहाँ पे आप इस तरह से रख सकते हैं। देखिए बिल्कुल हिल भी नहीं रहा और बिल्कुल अच्छे से खड़ा भी हो जाता है। उसके बाद हमें क्या करना है, एक पॉलीथीन लेना और इस तरह से डाल देना है। इस तरह से डालने से क्या होगा, इसमें जो गंदगी वगैरह चल जाता है वो बिल्कुल नहीं जाएगा। तो आप इस तरह से भी इसको रख सकते हैं। तो मेरा कौन सा टिप्स अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। फिर हम कल मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।